Hello everyone, welcome to all of you. This is Anju Maurya और आज हम लोग मॉलिक्यूलर Genetics का चौथा लेक्चर करने वाले हैं। अभी तक हमने डीएनए रेप्लिकेशन के बारे में पढ़ लिया है और हमने ये भी देखा कि डीएनए रेप्लिकेशन का semi conservative mode of replication किसने प्रपोज किया था और उसको एक्सपेरिमेंटली प्रूव किसने किया था प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में। तो लास्ट लेक्चर में मैंने एक्सपेरिमेंटल प्रूफ के बारे में बताया था semi conservative mode of replication का। हमने बताया था कि याद रखिएगा, जो मैं बात कह रही हूँ ना उसको एकदम अंडरलाइन होनी चाहिए, वो चीज़ें वो एकदम अंडरलाइन होनी चाहिए कि अगर आपसे पूछता है semi conservative mode of replication का एक्सपेरिमेंटल प्रूफ प्रोकैरियोट में किसने दिया था तो मीसेल्सन एंड इंस्टॉल होगा, ठीक है। और यूकैरियोट पूछता है तो आपको टेलर ऑप्शन करना है, टेलर एंड कलीग्स, जो कि विशिया फैबा में दिया था, फैबा बीन्स में दिया था, ठीक है। और किस जनरेशन में कितना कैसे कैसे टेक्निक्स का भी नाम याद रखना है। Caesium, caesium chloride density gradient technique, radio tracer technique इस्तेमाल किया था किसने, आ, हमने आपको बताया भी था कि ये टेलर ने radio technique, radio tracer technique इस्तेमाल किया था और <clears throat> मीसल्स एंड इंस्टॉल ने इस्तेमाल किया था caesium chloride density gradient centrifugation. Meselson and Stahl ने अमोनियम क्लोराइड का जो नाइट्रोजन लिया था वो हैवी आइसोटोप ऑफ नाइट्रोजन था और उन्होंने रेडियो एक्टिव थाइमिडीन यूज किया था अपने एक्सपेरिमेंट में, ठीक है। तो ये सब कुछ बेसिक बातें हैं और मैंने आपको डीएनए पॉलीमरेज के बारे में बताया, वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वहां से बनते हैं। प्राइमर रिमूवल एक्टिविटी क्या है, प्रूफ रीडिंग एक्टिविटी क्या है। इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि पॉलीमराइजिंग एक्टिविटी क्या होती है, कॉर्नबर्ग एंजाइम किसको कहते हैं, पॉल फर्स्ट को कहते हैं, ठीक है। और क्लीन आउट फ्रेगमेंट्स के बारे में, ये सब जो छोटी-छोटी बातें मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ वो याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए <clears throat> आज का जो हमारा लेक्चर है उसमें हम अब डीएनए से रिलेटेड सारी चीजें पढ़ चुके हैं। इसके क्वेश्चंस मैं लगाऊंगी क्लास के बाद में, ठीक है, क्लास के एकदम आखिरी में लगाऊंगी। और, अ, और अभी आज हम लोग आरएनए की शुरुआत करते हैं, आरएनए के बारे में देखते हैं। तो देखिए जरा ध्यान से, द आरएनए यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, आरएनए मतलब राइबो न्यूक्लिक एसिड, ये किसका पॉलीमर है, पॉलीमर ऑफ राइबोन्यूक्लियोटाइड्स। ये राइबोन्यूक्लियोटाइड्स के पॉलीमर होते हैं, कौन, आरएनए। <coughs> इसके बाद देखिए जरा, अब यहाँ पे मैंने देखा है क्लासिफिकेशन ऑफ आरएनए। आरएनए को दो पार्ट में क्लासिफाई करते हैं, क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं क्या क्या, एक बार देखिए जरा ध्यान से। एक हो गया जेनेटिक आरएनए और दूसरा non genetic RNA. Okay, genetic RNA में, में हम देखते हैं कि RNA as a genetic material कहाँ कहाँ और कैसे कैसे प्रेजेंट हो सकता है। तो RNA single stranded RNA form में भी हो सकता है और कुछ ऐसे वायरसेस हैं जिसमें ये डबल स्ट्रैंडेड फॉर्म में हो सकता है।
हमने आपको बताया है कि वायरसेस के जेनेटिक मटेरियल आरएनए भी हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन वायरसेस में कभी भी आरएनए और डीएनए दोनों साथ में नहीं होता है, चाहे आरएनए होगा चाहे डीएनए होगा। तो वायरसेस ऐसे हैं जिनके पास डीएनए भी हो सकता है, कुछ वायरसेस ऐसे हैं जिनका जेनेटिक मटेरियल आरएनए भी होता है, ठीक है, ये चीज समझ आ रही है। तो अब ऐसे आरएनए देखिए, यहाँ जरा ध्यान से देखना है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए कहाँ पे है? TMV, tobacco mosaic virus, QV bacteriophage, very very important, very very important. अभी तक मैं इसको इंपॉर्टेंट इसलिए कह रही हूं कि अभी तक हमने बहुत सारे बैक्टीरियोफेजेस के बारे में देखा, क्या आपको याद आ रहा है? और कॉपी पेन हो तो नोट कर लेना है। बैक्टीरियोफेजेस के जेनेटिक, बैक्टीरियोफेजेस क्या है? ऐसे वायरस जो कि बैक्टीरिया को अटैक करते हैं या बैक्टीरिया को किल करते हैं या बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करते हैं, ऐसे वायरसेस को हम क्या कहते हैं? बैक्टीरियोफेजेस वायरस कहते हैं। अभी तक हमने <clears throat> अभी तक हमने ऐसे तीन वायरस के बारे में आपको बताया है। टी टू बैक्टीरियोफेज का जेनेटिक मटेरियल क्या था, जिसको हर्षे एंड चेज ने यूज किया था? डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, ठीक, क्या था? Double stranded DNA. Five X one seventy four का जेनेटिक मटेरियल हमने बताया था, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए। एक और बैक्टीरियोफेज मैंने अभी आपको बताया क्या, that is the QB bacteriophage, single stranded RNA. तो देखिए क्वेश्चंस बनते हैं, क्वेश्चंस बनते हैं, इसको जरा ध्यान से देखना है आपको, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जेनेटिक आरएनए में जेनेटिक आरएनए सिंगल स्ट्रैंडेड भी हो सकता है, डबल स्ट्रैंडेड भी हो सकता है। सिंगल स्ट्रैंडेड में टीएमवी बताया मैंने, क्यूबी बैक्टीरियोफेज, विरुसॉइड्स, विरॉइड्स, विरॉइड्स का भी genetic material single stranded RNA होता है। लो मॉलिक्यूलर वेट आरएनए होता है। ये क्या होता है? लो मॉलिक्यूलर वेट आरएनए। ये मैंने आपको माइक्रोबायोलॉजी में बताया भी है। और एचआरवी, एचआरवी बताया था ना, Holmes ribgrass virus, Holmes ribgrass virus के बारे में मैंने आपको जब मैं, अ, रिकंस्टिट्यूशन एक्सपेरिमेंट पढ़ा रही थी सिंगर और कॉनरेड का, तो वहां पे ये बात मैंने आपको बताई थी, ठीक है। अब देखिए कुछ ऐसे वायरसेस होते हैं, एक्सेप्शनली कुछ ऐसे वायरसेस होते हैं जिसमें डबल स्ट्रैंडेड आरएनए भी होता है, जैसे reo virus, wound tumour virus, wound tumour एक ही नाम है ये, वाउंड ट्यूमर वायरस। तो वेरी वेरी आईएमपी, प्लीज अभी के अभी याद हो जाना चाहिए, अभी के अभी याद हो जाना चाहिए, ओके। चलिए नेक्स्ट देखें, non genetic RNA. Non genetic मतलब आरएनए जेनेटिक मटेरियल की तरह भी काम कर सकता है और कुछ ऐसे आरएनए हैं जो जेनेटिक मटेरियल की तरह काम नहीं करते हैं, उनका कुछ अदर फंक्शन होता है। तो मैंने इसको ऐसे ही क्लासिफाई करा है। नॉन जेनेटिक आरएनए के देखिए क्या हो सकता है, कैटालिटिक और नॉन कैटालिटिक। कैटालिटिक देखिए ये सब ना चार्ट बड़ा मेहनत से बनाते हैं ताकि आप अच्छे से समझ सको। और आप सब एक चीज को हमेशा ध्यान रखिएगा, जैसे कि अभी इश्यूज आ रहे थे कि मैम थोड़ा कम पढ़ाइए, है ना, मैं इस पे ज़्यादा बात नहीं करूँगी, लेकिन मैं बस आपको एक बात बता देना चाहती हूँ। अगर आप चाहते हो कि आपका सिलेबस सकुशल कंप्लीट हो जाए, ठीक है, और रिवीजन भी हो जाए, तो मुझे मेरे ढंग से पढ़ाने दीजिए। आपने, आपने हम पे ट्रस्ट करा है, ठीक है, पहले सुनिएगा, ओके। आप भले ही कुछ भी बोल रहे होंगे तो मुझे तो नहीं सुनाई दे रहा है ना, आप बोलो जो बोलना है। आप बस इतना जानो कि आपने हम पे ट्रस्ट किया है, हमने आपको कभी चीट किया क्या? हमको जो करना है, हम डेली आपको पचास-पचास क्वेश्चंस करा रहे हैं, ठीक है, संडे लाइव क्लास ले रहे हैं, लाइव क्वेश्चंस करा रहे हैं, डेली आपको पचास क्वेश्चंस मिल रहे हैं, आपकी प्रैक्टिस हो रही है। हमने चीट किया क्या बताओ? ये मेरे जीन में नहीं है, पहली चीज़, ओके। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपने हम पे ट्रस्ट करा है तो अब आप हमें किसी भी तरीके का सजेशन मत दीजिए प्लीज़, वो मुझे मेरे ढंग से करने दीजिए, मुझे मेरे ढंग से करने दीजिए, क्योंकि आपने अभी ये नहीं सोचा होगा कि एक महीने बाद अगर एग्जाम हो तो आपको कैसे तैयारी करनी है, आप परेशान हो जाओगे। लेकिन मैंने ये तक सोच रखा है कि एक महीने बाद भी एग्जाम हो तो मुझे सिलेबस कैसे ख़त्म करना है। मैंने ये कभी नहीं सोचा कि एक महीने बाद एग्जाम होगा तो मुझे क्या बहाने बनाना है, ये मैंने नहीं सोचा है, ठीक है। मैंने ये सोच रखा है कि एक महीने बाद एग्जाम होगा तो मैं कैसे तैयारी कराऊं, कैसे कंप्लीट कराऊंगी सिलेबस। तो बस इतना समझिए कि मुझे मेरे ढंग से कराने दीजिए। अगर मैं कहूंगी तीन घंटे पढ़ने हैं, तीन घंटे पढ़ने हैं, तीन घंटे का लेक्चर होगा। अगर मैं कहूंगी कि ठीक है दो घंटे का लेक्चर है, दो घंटे का लेक्चर होगा, आपको करना पड़ेगा। एज अ गाइड अब मुझे ये चीज़ें डिसाइड करनी है, ठीक है। आप परेशान क्यों होते हो? इतना इतना लेंदी सिलेबस में एक दिन ढाई घंटे का लेक्चर या सवा दो घंटे का लेक्चर हो गया तो आप परेशान हो जाते हो। मुझे, हमें लिखना होता है, हमें पढ़ना होता है। इट इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप फॉलो करो हमें इस वक्त, ठीक है। बाकी और कुछ नहीं मैं कह रही हूँ, मैं जो करा रही हूँ इस लेवल पे उसे फॉलो करना पड़ेगा आपको, और it's up to you whether you want to follow और नॉट, ये तो आपके ऊपर है ना, आप करो मत करो, लेकिन मैं तो करवाऊंगी जो करना है मुझे, ठीक है। परेशान नहीं होइए, आपका सिलेबस भी अच्छे से खत्म होगा और ये कितना बेस्ट मेथड है। और मैं इसलिए कर रही हूँ कि ताकि आप कुछ एकदम सीधे सीधे यहाँ लिखा हुआ है, क्या है माइंडसेट की हम स्कैन करके पढ़ाना सही नहीं लग रहा है। अरे मैं वैसे भी तो पढ़ाया है मैंने इतना सारा चीज़ें, वैसे भी तो पढ़ाया, अभी और भी ऐसी चीज़ें आएंगी जो पढ़ाऊंगी मैं, ऐसे लिख के भी पढ़ाऊंगी, ठीक है। अब आप क्या चाहते हो, मॉलिक्यूलर भी पंद्रह दिन तक पढ़ाते रह जाऊं? ऐसा नहीं होगा, ठीक है। मॉलिक्यूलर मैं पंद्रह दिन तक नहीं पढ़ा सकती, क्योंकि मुझे अभी, मुझे पता है कि अभी मॉलिक्यूलर के बाद इवोल्यूशन कराना है, प्लांट किंगडम करा, कराना है, एनिमल किंगडम कराना है, ठीक है। और इसके अलावा एनिमल किंगडम के बाद फिर हम लोग को प्लांट मार्फोलॉजी करना है, प्लांट एम्ब्रायोलॉजी करना है, इकोलॉजी करना है, फैमिलीज और सब कितनी सारी चीज़ें करनी है। अपने ढंग से नहीं करेंगे तो बताइए कि फिर हम क्या एक्सक्यूज देना देंगे आपको कि टाइम कम था, हम नहीं करा पाए। ये सब चीज़ें नहीं होती है हमसे, ठीक है। जो कराना होता है वो मैं पहले बोल देती हूँ कि इतना मुझे कराना है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या है, जेनेटिक आरएनए और non genetic RNA. Genetic RNA में दो तरीके के आरएनए हैं, एक कैटेलिटिक और एक नॉन कैटेलिटिक आरएनए, ठीक है। कैटेलिटिक आरएनए का मतलब कुछ ऐसे भी आरएनए हैं जिनके पास एंजाइमेटिक प्रॉपर्टी है। हमने आपको बताया था कि not all enzymes are proteins, है ना, सारे एंजाइम्स प्रोटीन्स नहीं होते हैं, कुछ ऐसे भी एंजाइम होते हैं जिनका नेचर आरएनए नेचर का होता है। जैसे देखिए उसका मैंने एग्जांपल भी बताया था, राइबोजाइम, ठीक है, आरएनएज पी, राइबोन्यूक्लियस पी कहते हैं इसको, पेप्टाइडिल ट्रांसफरेजेस, ओके। तो there are some enzymes which are of RNA origin या आरएनए नेचर के भी एंजाइम्स होते हैं, ठीक है। तो कुछ ऐसे आरएनए हैं जो कैटालिटिक फंक्शन भी परफॉर्म करते हैं। अब कुछ ऐसे आरएनए हैं जो नॉन कैटालिटिक फंक्शन परफॉर्म करते हैं। नॉन कैटालिटिक का मतलब इनका ये ना तो ही जेनेटिक, ना ही ये जेनेटिक आरएनए है, ना ही ये कैटालिटिक है, ये नॉन जेनेटिक है, लेकिन उसके बाद ये नॉन कैटालिटिक है, ओके, ये नॉन कैटालिटिक है। उसमें कोडिंग आरएनए और नॉन कोडिंग आरएनए, पहले समझिए सारी चीजें, अभी धीरे धीरे आगे समझ आएंगी। कोडिंग आरएनए का मतलब कोडॉन्स प्रेजेंट होता है, ऐसे आरएनए जिनके पास कोडॉन प्रेजेंट हो। आप बताओ ऐसा कौन सा आरएनए है जिनके पास कोडॉन प्रेजेंट है? तो हमें पता है कि एमआरएनए है। ये क्या है? एमआरएनए है। एमआरएनए के पास क्या है? कोडॉन प्रेजेंट है। अब यहाँ पे देखो, अब होता है ना कोडॉन क्या होता है, तीन नाइट्रोजनस बेस का एक सीक्वेंस होता है। तो ऐसा आरएनए जिनके पास कोडॉन प्रेजेंट है वो कोडिंग आरएनए कहलाते हैं। तो कोडिंग आरएनए कौन सा होता है? एमआरएनए होता है, ठीक। बाकी नॉन कोडिंग आरएनए क्या होता है, जिनमें कोडॉन नहीं है, जैसे T RNA, R RNA, okay, T RNA, R RNA, M I RNA, S I RNA, H N RNA, sorry S N, H N तो इसी का प्रिकर्सर है, एमआरएनए का ही प्रिकर्सर एच एन आरएनए होता है, आगे हम लोग पढ़ेंगे। तो ऐसे आरएनए जिनके पास you can say कि कोडॉन नहीं है, कोडॉन नहीं है, वो क्या है, नॉन कोडिंग आरएनए है। तो आरएनए का classification can be done like this, okay. तो ये यहां पे हम कह सकते हैं this is what the RNA, clear है। अब देखिए, अब आरएनए के टाइप्स पढ़ेंगे हम लोग, टाइप्स ऑफ आरएनए पढ़ेंगे। पहले मैं आपको एक बात बता दूं <clears throat> कि कभी-कभी क्या होता है ना कि जब हम अपनी पूरी जो बागडोर है किसी दूसरे के हाथ में दे देते हैं। और अगर देखिए, मैं ऐसा तो नहीं कि आपको मैटर कम दे रही हूँ, ऐसा तो नहीं कि मेरी चीज़ें आपको समझ नहीं आ रही हैं, है ना। अगर ऐसा है तो भी आप बता सकते हो, क्योंकि अभी अभी तक मुझे मेरे पास इस वक्त 1200 स्टूडेंट जुड़े हुए हैं जेआईसी मेंस को लेके और आ, आप लोग लेके, तो ऐसा कोई भी ऐसा स्टूडेंट अभी नहीं है जिन्होंने कहा हो कि हमें समझ नहीं आता है। इसके पहले भी मैंने प्री में 600 साढ़े छः सौ स्टूडेंट पढ़ाए थे जेआईसी प्री के, ओके, लास्ट तक। लेकिन अभी तक ऐसा और, और भी मैं सात साल से पढ़ा ही रही हूँ, ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं मिला है। ये आ, मैं ऐसा कुछ नहीं कह रही हूँ, लेकिन हाँ अगर किसी को इस तरीके की दिक्कत है तो बताइए। अब मुझे क्या रहता है ना कि मैं, आप हो सकता है कि आप अपने बारे में कुछ पल के लिए भूल जाएं, लेकिन मैं हमेशा सोचती रहती हूँ कि मुझे किस ढंग से कंप्लीट कराना है। ओके, मेरी एक फ्रेंड है, वो दिल्ली में है इस वक्त, और <clears throat> एक बार ऐसे हुआ था कि आ, उसने मतलब काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस हो गई थी, वो पीसीएस लिख रही थी, आईएएस लिख रही थी, काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस हो गई थी। तो उसके एग्ज़ाम विद इन पंद्रह से बीस दिन के अंदर उसके एग्ज़ाम होने थे, ठीक है, बीस दिन के अंदर उसके एग्ज़ाम होने थे और वो उसकी प्रिपरेशन किसी वजह से नहीं हो पाई थी, बहुत ज़्यादा बच गया था पढ़ने के लिए, बीच में उसको शायद डेंगू हो गया था, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ कि उसने हमको कॉल करा और फिर रोना स्टार्ट करी कि मतलब ऐसा ऐसा है, मतलब घर वाले बुला लेंगे, अब चांस नहीं मिलने वाला है, इस बार होना ही होना है। प्री दे रही थी, दो बार से नहीं हो पा रहा था, तो प्री के लिए ही वो परेशान थी, प्री देना ही देना है, कुछ भी करो। फिर वो उल्टा पुल्टा बोलने लगी, ये कर लेंगे वो कर लेंगे ऐसा। हम उस वक्त हैदराबाद में थे और हमने डिसाइड किया कि मैं यहीं से डायरेक्ट दिल्ली जाऊंगी, ठीक है। तो उसके बाद मैं वहाँ पे गई और मैंने, देखिए एक्चुअली क्या होता है ना, मैंने उसको समझाया, पहले मैंने उसको समझाया कि तुम अपना मुझे तो पीछे उस, उस, उसका सिलेबस वो अपना जो भी आ, वो आ, क्या कहते हैं साइंस से था नहीं वो सारी चीज़ें, तो मैंने उसको बोला तो आ, कि सिलेबस दिखाओ, सिलेबस दिखाया, उसने बताया। मैंने कहा कि तुम पहले शांति से मुझे बताओ कि तुम्हारा सिलेबस क्या है, क्या क्या बचा है। मैं लिटरली बता रही हूँ कि अभी बहुत मानती है वो, मैंने पूरा डिसाइड करा तुम्हें इतने पंद्रह दिन में ही तुम्हें इतने इतने टाइम इतनी इतनी चीज़ें पढ़नी है तभी हो पाएगा। अब क्या होता है, कभी कभी क्या होता है, जब रास्ते किसी भी चीज़ का रास्ता बंद दिखाई देना तो सोचना चाहिए, ऐसा भाग नहीं जाना चाहिए, डरना नहीं चाहिए, सोचना चाहिए कि हमें चलना कैसे है आगे, ठीक है, चलना कैसे है आगे, अगले पल हमें क्या ऐसा स्टेप होना चाहिए कि जो लाइफ सेविंग हो एक तरीके से। मैंने डिसाइड करा, उसका प्री हो भी गया, अभी वो मेंस के लिए फाइट कर रही है, उसका प्री हो जाता है, हर बार प्री हो जाता है, मेंस अभी वो इस बार शायद है ना अट्ठाईस को उस वो लिखने वाली है और मोस्ट प्रॉब्ली हो जाए। तो मतलब कहने का मतलब ये है ना कि जब कोई भी चीज़ ऐसा हो कि हमें लग रहा है, जैसे मैंने आप बहुत सारे स्टूडेंट को मैं देखती हूँ परेशान हो जाते हैं कि हमारे पास टाइम कम बचा है, हम कैसे प्रिपरेशन करें। आप शांति से सोचा करो कि हमें इतने टाइम में क्या करना चाहिए।
स्ट्रेटजी बनानी चाहिए। ऐसा नहीं कि हम भाग तो सकते नहीं, देखिए एक ऑप्शन कभी होना नहीं चाहिए जिंदगी में, भागना नहीं है, ठीक है, आगे जाना है बस, भागना नहीं है, क्विट नहीं करना है, ठीक है। तो बस ये ऑप्शन होना चाहिए कि आगे चलना है, मतलब अब उसका क्या अल्टरनेट है उसको सोचना सीखिए आप लोग। ये नहीं कि मतलब अब हम भी पढ़ लें, आ, कम पढ़ाइए ज़्यादा पढ़ाइए, ये सब नहीं, ठीक है। मुझे करने दीजिए, ताकि मैं चाहती हूँ कि मैं बेस्ट कर सकूँ। और बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं कि मैम ये सब टॉपिक तो शायद आप ही टच कर रही हैं, पहले इतना कोई पढ़ाता नहीं है। मुझे पता है, मैं, मैं उनकी वजह से मैं नहीं, ये अप्रिशिएशन नहीं चाहती मैं, लेकिन मैं, मुझे पता है लिटरली नहीं पढ़ाता कोई जल्दी ये सारी चीज़ें। और फिर एक दिन ऐसा टाइम आएगा कि सिलेबस नहीं हो पाया, ये नहीं हो पाया, वो नहीं हो पाया, तो फिर क्या मतलब रह जाएगा। मैं लिखती हूँ आपके लिए, मैं आपके लिए लिखती हूँ, इतना एक बेटर नोट बनाने की कोशिश करती हूँ, फिर पढ़ाती हूँ, है ना। वैसे भी पढ़ा सकती हूँ, ऐसा तो है नहीं। अब आप ऐसा मत सोच लेना कभी, अरे इतना तो पढ़ाया ना मैंने, ऐसा मत सोच लेना कि मुझे <laughs> आ नहीं रहा है मैं लिख के पढ़ा रही हूँ। इसका दस गुना बिना लिखे पढ़ा सकती हूँ अभी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बिना स्कैन किए इसका दस गुना भी पढ़ा सकती हूँ। मॉलिक्यूलर में किताबें छपी है मेरे दिमाग में, उतना तो नाम भी शायद अभी बहुत सारे लोगों ने नहीं सुना होगा। तो अब ये जो है ना, ये जो चीज़ें हैं उसको मुझे करने दीजिए, आप टेंशन मत लीजिए, बाकी जो बेटर होगा मैं सब करूँगी, ठीक है। अब देखिए ये क्या है, अब हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ आरएनए, कितने तरीके के होते हैं types of RNA. Types of RNA में हम देखेंगे आरएनए तीन तरीके के आरएनए के बारे में हमें लिखना है, एक आर आरएनए और एक टी आरएनए और एक एमआरएनए। पहले देखिए ये क्वेश्चन तो आपके एमसीक्यू में और जो मेंस वाले हैं, प्लीज मेंस वाले हैं उनको भी टाइप्स ऑफ आरएनए मैंने आपका टास्क दिया था, वो यहाँ से कंप्लीट करेंगे, ठीक है। टाइप्स ऑफ आरएनए क्वेश्चन आ सकता है तो उसमें तीनों टाइप के आरएनए, या फिर क्लोवर लीफ मॉडल पूछ सकता है टी आरएनए का, उसको भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो आप ध्यान से देखिए, चीजों को कवर करने की कोशिश करिए। R RNA discovered by Kunz, इसको कुंज ने डिस्कवर किया था। सबसे पहला पॉइंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको हम राइबोसोमल या आरएनए या इनसॉल्युबल आरएनए कहते हैं। सबसे पहला, this is the most abundant. देखिए अभी अभी कुछ टाइम पहले ये इसी एग्जाम में ये क्वेश्चन आया हुआ था, जो अभी एग्जाम हुए हैं ना आपके, ये क्वेश्चन <coughs> क्योंकि आप देखिएगा जीआईसी में ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा गया था और मैं पढ़ाई भी थी। 80% मोस्ट, मतलब जितने आरएनए उसका 80% ये होता है। मोस्ट स्टेबल है, सबसे ज्यादा स्टेबल है। प्रोड्यूस्ड इन न्यूक्लियोलस, यही एक ऐसा आरएनए है जो कि न्यूक्लियोलस में प्रोड्यूस होता है, न्यूक्लियस के न्यूक्लियोलस में। न्यूक्लियोलस क्या है? नॉन मेम्ब्रेनस सेल ऑर्गेनेल है, ये बात मैंने आपको बताई थी। तो बाकी दो जो आरएनए है वो न्यूक्लियस में प्रोड्यूस होते हैं, लेकिन ये न्यूक्लियोलस में प्रोड्यूस होता है।
फाउंड इन राइबोसोम, ये आरएनए कहाँ पाया जाता है? राइबोसोम, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि राइबोसोम क्या होता है, एक न्यूक्लियोप्रोटीन होता है। क्या होता है? न्यूक्लियोप्रोटीन होता है, न्यूक्लियोप्रोटीन। और ये न्यूक्लियोप्रोटीन में भी न्यूक्लिक एसिड क्या है, न्यूक्लिक एसिड क्या है और प्रोटीन क्या है। तो इसका न्यूक्लिक एसिड हमने कहा था आर आरएनए होता है और प्रोटीन आर प्रोटीन्स होती है। तो राइबोसोम आर आरएनए और आर प्रोटीन से मिलकर बना है, इसलिए राइबोसोम न्यूक्लियोप्रोटीन नेचर का होता है। ये बात हमने आपको राइबोसोम पढ़ाते टाइम बताई थी। अब हम देख लेते हैं कि राइबोसोम, राइबोसोम को हम लोग क्या कहते हैं। राइबोसोम को हम लोग प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं। It is very, uh, you can say obvious कि हमने ये बात बताई भी थी कि राइबोसोम क्या है, प्रोटीन फैक्ट्री है। अच्छा, राइबोसोम तीन तरी-, दो तरीके का हमने बताया था, प्रोकैरियोटिक राइबोसोम सेवेंटी एस टाइप और यूकैरियोटिक राइबोसोम एटी एस टाइप का है, ठीक है। एक्सेप्ट माइटोकॉन्ड्रिया एंड प्लास्टिड, हमने बताया था कि माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड को छोड़ दिया जाए तो यूकैरियोटिक राइबोसोम एटी एस का होता है। माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड का सेवेंटी एस का। प्लांट में माइटोकॉन्ड्रिया सेवेंटी एस का, एनिमल में वही माइटोकॉन्ड्रिया फिफ्टी फाइव एस का होता है। ये बात हमने बताई है, ठीक है। अब देखिए ये जो है ना प्रोकैरियोटिक राइबोसोम थर्टी एस, फिफ्टी एस, ऐसे दो तरीके का होता है। थर्टी एस में एक सब यूनिट होती है जिसको sixteen S R R N A कहते हैं। Okay, sixteen S R R N A कहते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये मैंने क्लासिफिकेशन राइबोसोम पढ़ाते टाइम भी बताया था। और फिफ्टी एस में दो सब यूनिट होता है, five S R R N A और twenty three S R R N A. Okay, उसके बाद हम देखते हैं फोर्टी एस में एक सब यूनिट, फोर्टी एस एक सब यूनिट का बना होता है, eighteen S R R N A, okay, और five S, five point eight, twenty eight S R R N A. तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि दोनों में, चाहे आप प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में आपसे कभी पूछा चा-, जाए अगर एग्जाम में कि प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में दोनों में कॉमन आरएनए कौन है, तो आप कहोगे फाइव, है ना। देखो five S R R N A यहाँ भी है, five S R N A यहाँ भी है। अगर मैं प्रोकैरियोटिक राइबोसोम को ओवरऑल देखूं तो ये कुल मिला के <coughs> तीन टाइप के आरएनए से बना हुआ है ना, तीन टाइप का, वन टू थ्री। और एक चीज लिख लीजिएगा, ये जो twenty three S R R N A है ना, यही है राइबोजाइम। क्या है? Ribozyme. Very very IMP, note करना है आपको। Twenty three S R R N A, bacteria के केस में twenty three S R R N A has catalytic property. So ये क्या है? राइबोजाइम है। ओके, अब अगर हम यूकैरियोट की बात करें तो यूकैरियोट में पूरा जो राइबोसोम है वो चार सब यूनिट से बना है, एक दो तीन चार, चार से बना है ना, फोर टाइप्स ऑफ आरएनए से बना हुआ है। तो ये पूरा है आरआरएनए के बारे में, आरआरएनए के बारे में। Okay, function of rRNA very very IMP. अभी ये देखिए समझेंगे ना तो फिर प्रोटीन सिंथेसिस बहुत अच्छे से समझ आने वाली है। फंक्शंस ऑफ आरआरएनए क्या है? आरआरएनए का फंक्शन है Structural role as well as catalytic role. पहले देख ले स्ट्रक्चरल रोल। ये एक ऐसा आरएनए है जिसके पास जो स्ट्रक्चरल रोल भी प्ले करता है और कैटालिटिक रोल भी प्ले करता है। स्ट्रक्चरल रोल क्या है इसका? तो स्ट्रक्चरल रोल हम कहेंगे कि ये राइबोसोम बनाता है, सबसे पहली चीज ये तो है ही ना, तो अब कभी नहीं भूलना राइबोसोम में कौन सा आरएनए होता है। और कैटालिटिक रोल का मतलब ये कैटालाइज करता है, this is very very important. कभी मैंने आपको बताया है एक बात, ड्यूरिंग प्रो-, ड्यूरिंग प्रोटीन सिंथेसिस, मेरी बात को ध्यान से सुनना है, ड्यूरिंग प्रोटीन सिंथेसिस, जब प्रोटीन सिंथेसिस होती है तो एमआरएनए होता है, टीआरएनए होता है, ठीक है, अभी हम आगे देखेंगे भी जब चीजें पढ़ेंगे। अब देखिए एमआरएनए, प्लीज प्लीज, एमआरएनए से राइबोसोम का कौन सा सब यूनिट बाइंड करता है? स्मॉलर सब यूनिट। और टीआरएनए से राइबोसोम का लार्जर सब यूनिट बाइंड करता है। ध्यान से समझिए मेरी बात को, राइबोसोम के पास दो सब यूनिट होते हैं, एक स्मॉलर और एक लार्जर। आपकी पेन कॉपी चलनी चाहिए यार, रफ भी रख लो यार, रफ, रफ भी रख लो, जो चीजें है ना उसको लिख लिया करो आप। ड्यूरिंग प्रोटीन सिंथेसिस एमआरएनए से स्मॉलर राइबोसोमल सब यूनिट बाइंड करता है और टीआरएनए से लार्जर राइबोसोमल सब यूनिट बाइंड करता है। तो ये कौन डिसाइड करता है एक्चुअली? ये डिसाइड करता है आरआरएनए। तो आरआरएनए क्या करता है? Attaches tRNA to larger subunit of ribosome and mRNA to smaller subunit of ribosome. मतलब ये बाइंडिंग करवाता है, उसमें बैठा आरआरएनए, जो उसके अंदर आरआरएनए है ना, वही कहता है कि स्मॉलर वाला एमआरएनए से बाइंड करेगा और लार्जर वाला टीआरएनए से बाइंड करेगा। Am I clear with this? ठीक है, इतनी बात समझ आ रही है आपको। और इसके बाद देखिए, ये तो कहानी हुई आरआरएनए की। अब भूलना नहीं है कि कौन सा सब यूनिट किससे बाइंड करता है। ओके, अब हम आ जाते हैं एमआरएनए के बारे में। एमआरएनए की सबसे ये चीज है, एमआरएनए मैसेंजर आरएनए जिसको हम कहते हैं, मैसेंजर आरएनए ना, मैसेंजर एम नहीं रहेगा यहाँ। फाइव परसेंट ऑफ टोटल, सबसे कम, सबसे कम, सबसे ज्यादा कौन था? आरआरएनए। सबसे कम कौन है? एमआरएनए। सबसे ज्यादा स्टेबल आरआरएनए, सबसे लीस्ट स्टेबल एमआरएनए। ओके, तो देखिए आप ये समझना है प्लीज, जो मैं कह रही हूं ना उसको एकदम नोट करना है। सबसे ज्यादा आरआरएनए, सबसे ज्यादा स्टेबल आरआरएनए, सबसे कम एमआरएनए, सबसे कम स्टेबल एमआरएनए। ठीक है, discovered by Huxley, Wolkin and Strachan. ठीक है, name given by Jacob and Monod. Jacob and Monod operon model भी दिया था, आगे देखेंगे। तो जैकब एंड मोनोड ने दिया था इसको नेम, मतलब टर्म लीस्ट कंसंट्रेशन, सबसे कम और लीस्ट स्टेबल, सबसे कम स्टेबल, फॉर्म इन न्यूक्लियस। अब देखिए तीनों में से न्यूक्लियस में तो तीन दोनों बनते हैं, कौन? एम और T. R R N A nucleolus में बनता है। जितने पॉइंट मैं कह रही हूं याद होना चाहिए एग्जाम में, ठीक है।
Provide codon for synthesis of polypeptide. mRNA coding RNA है ना, इसके पास कोडॉन होता है, वही पॉलीपेप्टाइड की सिंथेसिस आगे करवाता है। Am I clear with this? Type of mRNA, अगर हम एमआरएनए का फंक टाइप भी देख लें तो ये दो तरीके का होता है, एक मोनोसिस्ट्रॉनिक और एक पॉलीसिस्ट्रॉनिक। मोनोसिस्ट्रॉनिक याद करिए, हमने आपको बताया था कि प्रोकैरियोटिक एमआरएनए की अगर हम बात करें तो प्रोकैरियोटिक एमआरएनए पॉलीसिस्ट्रॉनिक होता है, जबकि यूकैरियोटिक एमआरएनए मोनोसिस्ट्रॉनिक होता है। डीएनए में एक उल्टी उल, उल्टा केस था ना, <coughs> रेप्लिकॉन के बारे में हमने डीएनए में पढ़ाया था, मोनोरेप्लिकॉनिक और पॉली रेप्ली मल्टी रेप्लिकॉनिक। मोनोरेप्लिकॉनिक किसका था? प्रोकैरियोटिक रेप्लिकॉन, ठीक है, क्योंकि हमने कहा था प्रोकैरियोटिक डीएनए छोटा होता है तो एक ही, ये बात मैंने आपको डिफरेंस कराते टाइम भी बताया था प्रोकैरियोट यूकैरियोट में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ये पॉलीसिस्ट्रॉनिक है, प्रोकैरियोटिक पॉलीसिस्ट्रॉनिक। इसका मतलब क्या होता है कि formation of more than one polypeptide chain, एक ही, देखिए जरा ध्यान से देखिए, इसके एक सिस्ट्रॉन से, एक सिस्ट्रॉन, सिस्ट्रॉन क्या है ये हम आगे देखेंगे, एक बार में एक से ज्यादा पॉलीपेप्टाइड चेन बन पाती है, क्योंकि प्रोकैरियोटिक जीन छोटे-छोटे होते हैं, प्रोकैरियोटिक जीन छोटे होते हैं, जबकि यूकैरियोटिक जीन बड़े-बड़े होते हैं, तो एक सिस्ट्रॉन में केवल एक ही जीन होता है तो एक ही पॉलीपेप्टाइड बन पाता है, ठीक है। इसलिए यूकैरियोटिक को हम क्या कहते हैं, मोनोसिस्ट्रॉनिक, और प्रोकैरियोटिक क्या है, पॉलीसिस्ट्रॉनिक। तो ये तो हो गया एमआरएनए। एमआरएनए का फंक्शन भी हमने देख लिया कि भाई ये क्या प्रोवाइड करता है, कोडॉन, कोडॉन इसके पास है, और एमआरएनए किससे बाइंड करता है ये बात हमने बता दिया, इसका स्मॉलर राइबोसोम के स्मॉलर सब यूनिट से बाइंड करता है। इतनी बात क्लियर है ना, ठीक है। अब हम जरा देखें टीआरएनए, टीआरएनए को पहली चीज transfer RNA, adapter RNA, soluble RNA. कैसे लिखेंगे इसको, देखिए, transfer RNA, adapter RNA, soluble RNA, ये तीन चीज तो याद रखना है। एडाप्टर क्यों कहते हैं, देखिए soluble insoluble, soluble insoluble, insoluble किसको कहा था, आरआरएनए को कहा था, इनसॉल्युबल आरआरएनए को कहा था। पहली चीज आप याद रखनी, रखना है, नाम नहीं भूलना है। कभी-कभी आपसे दे देगा कि सॉल्युबल आरएनए किसको कहते हैं, एडाप्टर आरएनए किसको कहते हैं, किसका दूसरा नाम है, तो हम चलते हैं इसके बारे में। देखिए अब क्या है, सबसे पहली चीज, सबसे स्मॉलेस्ट आरएनए यही है, वेरी वेरी आईएमपी, सबसे स्मॉलेस्ट आरएनए है, ठीक है, form by RNA polymerase second, अभी हम देखेंगे। अच्छा, उनमें भी आप लिख सकते हो कि जो आर आरएनए होता है ना, उसको आरएनए पॉलीमरेज फर्स्ट बनाता है, नहीं भी लिखेंगे तो भी हमने आगे लिखा हुआ है, बस मैं अभी यहाँ लिख दी हूँ तो बता दे रही हूँ। और जो एम आर एन ए है उसको आरएनए पॉलीमरेज सेकेंड बनाता है, ठीक है। अरे आरएनए पॉलीमरेज सेकेंड नहीं भाई, आरएनए पॉलीमरेज थर्ड होगा ये, और जो टीआरएनए है उसको आरएनए पॉलीमरेज थर्ड बनाता है। कौन बनाता है? थर्ड बनाता है। ओके, अब जरा देखा, देखना है, ये सबसे स्मॉलेस्ट आरएनए है, सबसे स्मॉलेस्ट। अब याद रखना, सबसे ज्यादा आरआरएनए, सबसे कम एमआरएनए, सबसे ज्यादा स्टेबल आरआरएनए, सबसे कम स्टेबल एमआरएनए और सबसे छोटा क्या है? टीआरएनए है। और मोस्ट कॉम्प्लेक्स है ये, सबसे कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है इसका। Discovered by Hoagland and Stephenson, synthesised in nucleus, ये भी न्यूक्लियस में बनता है। Am I clear with this? इसका फंक्शन क्या है? इसका फंक्शन ये है, carry amino acid at the time of protein synthesis. Protein synthesis मतलब प्रोटीन का बनना, और प्रोटीन बनेगा कैसे? एमिनो एसिड से। एमिनो एसिड आएगा कैसे? आसमान से टपकेगा क्या एमिनो एसिड? लो एमिनो एसिड और बन गया प्रोटीन, नहीं ना। एमिनो एसिड कहाँ होता है? साइटोसॉल के अंदर। कहाँ होता है? हमने जो खाना खाया है, प्रोटीन डाइजेशन हुआ है, तो एमिनो एसिड डाइजेशन के बाद एब्जॉर्प्शन हुआ। एब्जॉर्प्शन कहाँ हुआ? एमिनो एसिड कहाँ गई? सब कुछ पढ़ाया मैंने, हिपैटिक पोर्टल सिस्टम, हार्ट, फिर सेल, हर सेल के पास एमिनो एसिड है। कैसे है? हमने जो खाना खाया है, प्रोटीन गई, उसे टूटा है, एब्जॉर्प्शन हुआ है, डाइजेशन हुआ है, हर सेल के पास एमिनो एसिड है। अब प्रोटीन अगर बनाना है किसी भी पर्टिकुलर जीन के लिए, जैसे मान लीजिए <clears throat> हमने कहा था आपको एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम पढ़ाया ना, तो हमने कहा था एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में कि अगर, प्लीज ध्यान से सुनना है, हमने एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में आपसे बताया था कि अगर मान लीजिए आपकी बॉडी में कोई बैक्टीरिया आ गया, बैक्टीरिया आया, ठीक है, बैक्टीरिया को सेल ने एनगल्फ कर लिया एंडोसाइटोसिस से, उस बैक्टीरिया के खिलाफ क्या होना चाहिए? लाइसोजाइम एंजाइम बनना चाहिए, एंजाइम बनना चाहिए ना। अब लाइसोजाइम एंजाइम के लिए जो जीन रिस्पॉन्सिबल है वो तो डीएनए पे है, तो डीएनए का पहले रेप्लिकेशन होगा, ठीक है, डीएनए का रेप्लिकेशन होगा, हमें पता है डीएनए का रेप्लिकेशन हो और उसके बाद क्या है, ट्रांसक्रिप्शन होगा, उस जीन का ट्रांसक्रिप्शन होगा। जब ट्रांसक्रिप्शन हो गया तो उसका एमआरएनए बन गया, उसके एमआरएनए को भेज दिया साइटोसॉल में, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास, वहां पे राइबोसोम है, वो प्रोटीन बना दिया। उस प्रोटीन को फिर वेसिकल में पैक वैक करके गोल्जी बॉडी के पास भेज दिया, गोल्जी बॉडी ने उसको मॉडिफाई कर लिया, गोल्जी बॉडी ने उसको मॉडिफाई करा मतलब क्या किया, प्रोसेसिंग, जैसा प्रोटीन चाहिए वैसा बना दिया, तो एंजाइम बन गया। तो अब मेरे कहने का मतलब ये है, कुल मिला के मैं कहना क्या चाह रही हूँ कि बना कैसे, उस एमआरएनए जब आया तो एमआरएनए के बाद एमआरएनए से प्रोटीन बनाना है तो एमिनो एसिड तो चाहिए, तो उस एमिनो एसिड को लाएगा कौन? सेल से उठा उठा के, सेल में साइटोसॉल से एमिनो एसिड को साइटोसॉल से उठाता है टीआरएनए, और टीआरएनए उठा के उसको लेके आएगा, फिर एमआरएनए के पास कोडिंग वोडिंग करवाएगा। हम अभी उसको देखेंगे आगे जब हम प्रोटीन सिंथेसिस पढ़ेंगे तब, मजेदार है एकदम, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, ये carry amino acid at the time of protein synthesis. जब हम टीआरएनए का स्ट्रक्चर बनाएंगे तो टीआरएनए का स्ट्रक्चर ऐसे कुछ लूप वाला, जब हम क्लोवर लीफ मॉडल स्ट्रक्चर बनाएंगे तो ऐसे होता है।
ये फाइव प्राइम एंड और ये थ्री प्राइम एंड। अरे ऐसा मत सोचना ये डबल स्ट्रैंडेड है, सिंगल स्ट्रैंडेड ही है, बस आपस में लूप बना के ऐसे ऐसे बन के ऐसे हो गया है, ठीक। एक एंड फाइव प्राइम है। हमेशा याद रखना, हमेशा जो मैं बोल रही हूं उसको नोट करना है, हमेशा याद रखना कि जो टीआरएनए होता है, टीआरएनए एमिनो एसिड को कैरी करता है, इसीलिए इसको एडाप्टर आरएनए कहते हैं। क्या कहते हैं? एडाप्टर आरएनए कहते हैं। और अपने थ्री प्राइम एंड पे कैरी करता है। क्या करता है? थ्री, ये अमीनो एसिड को कहां पे लेके आता है? इस थ्री प्राइम एंड पे उठाएगा और फिर लेके जाएगा किसके पास? एमआरएनए के पास, तब प्रोटीन सिंथेसिस होगी। जो मैं बात बोल रही हूं उसको नोट करना है। tRNA carry amino acid during at the time of protein synthesis, at which end? Three prime end पे कैरी करता है, इसीलिए इसको एडाप्टर आरएनए कहते हैं। क्यों एडाप्टर कहते हैं? क्योंकि ये अमीनो एसिड को कैरी करता है at the time of protein synthesis. Am I clear with this? और एक बात और याद रख लेना कि जो टीआरएनए है ना, उसके थ्री प्राइम एंड पे एक कंजर्व सीक्वेंस पाया जाता है। कंजर्व सीक्वेंस का मतलब, अब मैं ये अमीनो एसिड यहां से हटा के ए सी सी, हमेशा याद रखना, हर टीआरएनए में, हर टीआरएनए में ये सीक्वेंस पाया जाएगा। तो this is, अगर कोई चीज हर, हर जगह पे है या हम कहते हैं कॉमन है किसी पर्टिकुलर चीज के लिए, तो उसको कंजर्व सीक्वेंसेस कहते हैं। और टीआरएनए का कंजर्व सीक्वेंस है ए सी सी, और ये सीक्वेंस हमेशा थ्री प्राइम एंड पे पाया जाता है। किस पे? थ्री प्राइम एंड पे, A C C. Am I clear with this? तो देखिए ये है टीआरएनए की कहानी। और टीआरएनए का दूसरा फंक्शन क्या है? Recognise codon via anticodon. Anticodon होता है इसके पास इस वाले लूप में एक दो तीन, क्योंकि ये एमआरएनए के पास आता है तो एमआरएनए के पास कोडॉन, देखिए एमआरएनए के पास कोडॉन होता है और टीआरएनए के पास, ये मान लीजिए फाइव टू थ्री है, तो वैसे भी ये फाइव टू थ्री नहीं लिखेंगे, फाइव हम इधर लिखेंगे, फाइव टू थ्री, क्योंकि ये इधर फाइव लिखा है ना मैंने, हाँ, तो ये कोडॉन है, एमआरएनए के पास ये कोडॉन है, इधर से रीड करेंगे, ठीक है, इधर से ये कोडॉन रीड करेंगे और यहां से इधर से एंटी कोडॉन रीड करेंगे। तो कोडॉन किसके पास होता है? एमआरएनए के पास, और एंटी कोडॉन टीआरएनए के पास। जब कोडॉन और एंटी कोडॉन की पेयरिंग होती है, ठीक है, तब जाके कुछ होता है आगे प्रोटीन सिंथेसिस में, वो हम बाद में बात करेंगे। तो टीआरएनए का फंक्शन ये हो गया।